Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो यार कैसे हो, अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? दोस्तों अगेन आप लोग के लिए एक और बेहतरीन लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया और आज का वीडियो अगेन जबरदस्त होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हमारा जो चैप्टर चल रहा था मैथ्स पार्ट टू का Geometric Construction, ये आज कंप्लीट होने वाला है। तो चैप्टर नंबर फोर है हमारा Geometric Construction. तो आज तीसरा लेक्चर लेकर आया हूं और इसी में आज हम लोग सॉल्व करवाने वाले हैं आपको प्रैक्टिस सेट नंबर 4.2। देखो इसके पहले के लेक्चर में हमने आपको सिखाया था टेंजेंट्स कैसे ड्रॉ किया जाता है, तीन मेथड सिखाया था अगर आपको याद होगा। पहला मेथड ये था कि अगर कोई भी सर्कल पे ही एक पॉइंट है और उसी से टेंजेंट आपको बनाना है विथ यूजिंग द सेंटर, ठीक है, सेंटर का यूज करके, तो वो एक मेथड था। दूसरा मेथड था कि सर्कल के ऊपर भी कोई भी पॉइंट है और उसी पे टेंजेंट बनाना है लेकिन without using the centre of the circle, ये दूसरा मेथड था। और तीसरा जो मेथड था वो था कि अगर कोई पॉइंट आपको सर्कल के सेंटर से अवे दिया हुआ है तो उस पर कैसे आप टेंजेंट बनाओगे। ये तीनों मेथड हमने सीख लिया पिछले लेक्चर में, आज उसी को सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज यानी आपका जो प्रैक्टिस सेट 4.2 है इसके क्वेश्चन के साथ। तो क्या आप लोग तैयार हो? तो यार आप लोग के लिए तो कंटिन्यू, जैसे कि आप जानते हो कि हमने पूरा मेहनत कर रखे और पूरा सिलेबस ऑलरेडी आप लोग का कंप्लीट कराया है, तो आप बस अच्छी तरीके से वीडियोस देखो, पूरा सिलेबस अप टू डेट है हमारा, हर सब्जेक्ट का कंप्लीट है। ये दूसरा बैच है, इसमें भी आपका सिलेबस बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा दूसरी बार पढ़ा के। तो अब अच्छे से पढ़ाई करो, कीप वॉचिंग कीप लर्निंग, जो हमारा स्लोगन है। साथ ही में Instagram फॉलो कर सकते हो, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, पीडीएफ्स आने वाले हैं वहां पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के, और लिंक जिसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है सभी चीज का, तो आप देख लेना, अच्छी तरीके से सपोर्ट करते रहना, ठीक है। चलिए शुरुआत करें, लेकिन स्टार्ट करने से पहले यार वीडियो को जरूर से लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये चीज मैं हमेशा लास्ट में बोलता हूँ लेकिन बहुत सारे बच्चे नहीं कर पाते, उनको वो लास्ट तक नहीं रुकते हैं। तो यार इसके लिए मैं स्टार्टिंग में बोल रहा हूँ, क्योंकि आप लोग की सपोर्ट की जरूरत हमेशा थी, है और हमेशा रहेगी, क्योंकि आप नहीं हो तो हम नहीं है दोस्तों। ये जो मेहनत है ना वो कहीं ना कहीं धरी की धरी रह जाएगी अगर आप लोग प्यार और सपोर्ट नहीं दिखाओगे। तो it is all about you and आप ही के लिए मेहनत किया जा रहा है, आप ही को आगे बढ़ाने के लिए लाइफ में, ठीक है, ये चीजें की जा रही है, ठीक है, तो सपोर्ट बनाए रखना। चलिए आ जाते हैं, तो सबसे पहले आ जाते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन पे, जो कि है प्रैक्टिस सेट नंबर 4.2 का सबसे पहला क्वेश्चन। देखो ये प्रैक्टिस सेट बहुत मजेदार है, सिंपल है, स्वीट है। बस आपको क्या चाहिए, आपके हाथ में पेंसिल, आपके हाथ में आपका ज्योमेट्रिक इक्विपमेंट जैसे कि कंपास होना चाहिए, राउंडर जिसको बोलते हैं, स्केल होना चाहिए, ठीक है, यही सब कुछ चीजें चाहिए, बस आपका डायग्राम जो है बन जाएगा। तो सबसे पहले इसको सॉल्यूशन हम लोग प्रोवाइड करेंगे आपको। देखो construct a tangent to a circle, क्या बोल रहा है क्वेश्चन को ध्यान से समझो। कंस्ट्रक्ट करना है tangent to a circle with centre P, एक सर्कल होगा उसका सेंटर पी होगा एंड रेडियस 3.2 सेंटीमीटर का ऑब्वियसली बनेगा circle at any point M on it, मतलब सर्कल पे ही एक पॉइंट एम है, उस पे आपको क्या बनाना है, आपका टेंजेंट बनाना है। बहुत सिंपल है, सिंपल मतलब क्या, बहुत साधारण है पहली बात तो, ठीक है ना। मतलब सिंपल सा एक सर्कल बनाना है, वो सर्कल पे एक एम पॉइंट लेना है कहीं पे भी, और वो एम पॉइंट से आपको टेंजेंट ड्रॉ कर देना है, खत्म कहानी, सिंपल एंड स्वीट, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक सर्कल बनाएंगे। कितने का सर्कल बोला है, रेडियस। तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग का जो कंपास होता है उसमें कितना सेंटीमीटर, 3.2 सेंटीमीटर का रेडियस लोगे और एक सर्कल को ड्रॉ करोगे। तो जैसे समझ लो मैं एक सर्कल ड्रॉ कर रहा हूं आपके सामने, कौन सा कलर लूं बताओ, येलो लेता हूं, चलो येलो येलो डर्टी फेलो, ठीक है, सॉरी मैंने सर्कल लेना है ना, ठीक है, तो मैंने एक सर्कल ले लिया, समझ लो ये आपका सर्कल मैंने बना दिया। तो आप लोग भी क्या करोगे, एक सेंटर पॉइंट से एक सर्कल आपने ड्रॉ कर दिया और वो सर्कल कितने का होगा, 3.2 सेंटीमीटर का। ऑब्वियसली इसका एक सेंटर पॉइंट भी होगा, तो समझ लो ये उसका एक बीच का पॉइंट है, सेंटर पॉइंट, ठीक है। अब सेंटर मिल गया आपको, सर्कल मिल गया, ठीक है। अब सर्कल के बाद आपको क्या करना है, एक पॉइंट एम लेना है। तो सबसे पहले तो इस पॉइंट का नाम मैं देना चाहूंगा, लेट सपोज पी मैंने दे दिया, ठीक है। और आपको क्या करना है, एक पॉइंट एम लेना है पूरे सर्कल पे कहीं पे भी, तो मैं इधर पे लूंगा, मुझे यहां अच्छा लगता है ज्यादा, तो मैंने यहां पे एक एम पॉइंट ले लिया। क्या नाम रहेगा इस चीज का, इस चीज का पॉइंट का नाम रहेगा एम। अब आपको क्या करना है, ये जो पी सेंटर था और ये जो पॉइंट एम आपने जो लिया है, कहीं पे भी ले सकते हो, यहां यहां जहां लेना है वहां ले सकते हो। अब उसको आपस में कनेक्ट करके ना एक लंबा लाइन खींच देना है। तो यहां पे मैं कलर चेंज करके एक लंबा लाइन खींच देता हूं। लेट सपोज कि मैं एक लाइन ले लेता हूं और एक लंबा लाइन आपको क्या करना है, खींच देना है इस प्रकार से लंबा लाइन, आपकी मर्जी कितना भी आप खींच सकते हो, कोई परेशानी यहां पे नहीं है। एक रे बना दिया आपने, एक लाइन बना दिया, इसका नाम आप एल रख सकते हो, एल नाम का लाइन आपने ड्रॉ कर दिया। अब उसके बाद क्या करना है, ये जो पॉइंट पी है आपका और ये आपका पॉइंट एम है। अब आपको क्या करना है कि ये जो पॉइंट एम आपको जो मिला है ना, इसी पे आपको एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को ड्रॉ कर देना है। ऑब्वियसली हम बचपन से करते आ रहे हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे ड्रॉ किया जाता है, आपको कुछ करना नहीं होता है। आपको एक क्या लेना है, सिंपल सा, कौन सा कलर ले लो, ये कलर ले लेता हूं। आपको क्या करना है, आपका कंपास जो होता है जिससे राउंडर जिसको बोलते हैं, वो एम पॉइंट पे रखना है। और यहां पे क्या करना है, ये जो पी पॉइंट है यहां से मोर देन हाफ डिस्टेंस लेना है और यहां पे रख के इस प्रकार से आर्क कट करना है, ठीक है। सेम यहां पे इस प्रकार से आर्क कट करना है, फिर वही उतना ही डिस्टेंस यहां पे रखोगे और यहां पे कट करोगे। अब ये दो जो पॉइंट मिल रहे हैं आप लोग को, ये दो जो पॉइंट आप लोगों को मिल रहे हैं, बस उसको क्या कर देना है, आपको कनेक्ट कर देना है। समझ लो ये एक पॉइंट मिला, ये एक पॉइंट मिला, आपको with the help of scale इसको बस जोड़ देना है आपस में, तो ये आपका क्या बन जाएगा, एक टेंजेंट बन जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये जो पॉइंट आपको मिला, ये पहले से ही पॉइंट दिया हुआ था, अब इस पे आपने ये क्या बना दिया, टेंजेंट बना दिया। तो ये क्या है, टेंजेंट। ये क्या आपने बना दिया, टेंजेंट। और इसका नाम कुछ भी आप दे सकते हो, समझ लो इसका नाम मैंने टेंजेंट टी रख दिया, चलो तो टेंजेंट टी आपने ड्रॉ कर लिया। तो आपको क्वेश्चन क्या पूछा था कि construct a tangent to a circle with centre P and radius 3.2 at point M। तो पॉइंट एम पे ही आपने एक टेंजेंट बना लिया जो कि सर्कल पे ही दिया होता with the using of centre. Question में नहीं बोला है कि आपको सेंटर का इस्तेमाल करना है, लेकिन क्वेश्चन में कुछ बोला ही नहीं है तो सेंटर का तो इस्तेमाल करेंगे। सेंटर का इस्तेमाल करके एक लंबा लाइन खींचा, एम पॉइंट पे आपने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया, बन गया आपका टेंजेंट। टेंजेंट मतलब क्या होता है, सर्कल को टच करने जाने वाले लाइन बन गया आपका। कितने मार्क्स के लिए आएगा, दो मार्क्स के लिए। कितना मिलेगा, दो में से दो, इजी है, कुछ करना नहीं है, बन गया आपका पहला, खत्म कहानी। कितना इजी था, है कि नहीं? तो इस प्रकार से आपको ड्रॉ करना है विद प्रॉपर मेजरमेंट। हम लोग मेजरमेंट से ड्रॉ नहीं कर रहे, यहाँ पे मैं आपको बस बता रहा हूं करके, ठीक है। लेकिन आप लोग के पास स्केल है, पेंसिल है, सब कुछ है, तो आप मेजरमेंट के साथ बनाओगे, देखो कितना मस्त आता है। बना के दिखाना, Instagram पे बनाना, मतलब बनाना और मुझे Instagram के स्टोरी पे टैग करना, मैं आपको रिमेंशन करूंगा, ठीक है, जरूर से। चलो अगला क्वेश्चन पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो क्या बोल रहा है अगला क्वेश्चन।
Draw a circle of radius 2.7 centimetre. सबसे पहले रेडियस ड्रॉ करेंगे, सर्कल ड्रॉ करेंगे 2.7 सेंटीमीटर का। Draw a tangent to the circle at any point on it. Again बोल दिया कि कोई भी एक पॉइंट ले लो सर्कल के ऊपर, उसको ड्रॉ करना है। और ऐसा भी नहीं बोला है कि away from the centre draw करना है, without using the centre draw करना है, कुछ नहीं बोला है। मतलब नॉर्मल जो हमने क्वेश्चन नंबर वन जैसा सॉल्व किया सेम उसको वैसे ही सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले मैं लेता हूं एक सर्कल, कितने का बनाऊंगा सर्कल, बोल रहा है 2.7 रेडियस का। कंपास लेना है, 2.7 सेंटीमीटर मेजर लेना है आपके कंपास में और एक राउंड घुमा देना है, यानी एक सर्कल आपका बन जाएगा। समझ लो ये आपका सर्कल बन गया। अब उसके बाद ऑब्वियसली एक सेंटर पॉइंट तो होगा ही, आपको मिला होगा, ये सेंटर पॉइंट तो मिला होगा क्योंकि उसी पे रख के आपने ये बनाया होगा, सेंटर पॉइंट मिला होगा। इसका नाम रख दो पी, जो भी नाम रखना है ओ रख सकते हो, पी रख सकते हो, जो भी प्रॉब्लम नहीं है इसमें। उसके बाद आपको बोल रहा है कि एक circle at any point on it, तो पूरे सर्कल पे कहीं पे भी एक पॉइंट ले लो, फिर से आप क्या ले सकते हो, यहीं पे ले लो। मुझे सबसे अच्छा यही लगता है क्योंकि सीधा सीधा बन जाता है, ठीक है। कोई आपको बोलेगा यहां बनाओ यहां बनाओ, बना सकते हो, कोई परेशानी नहीं, लेकिन सबसे बेस्ट है ना यहीं बना लो ना, सामने सामने बन जाएगा, सबसे इजी। हमें तो टाइम बचाना है ना ऑब्वियसली, आपका भी और हमारा भी, करेक्ट है। तो आप लोग भी एग्जाम में ऐसे कर सकते हो। अब आपको क्या करना है, ये दोनों पॉइंट को जोड़ देना है with the help of line, और थोड़ी लाइन को लंबी कर देनी है। तो समझ लो मैंने लाइन बना ली इस प्रकार से, थोड़ी लंबी लाइन, ठीक है। ये आपका लाइन एल नाम दे दो, इसको पॉइंट को एम नाम दे दो, जो भी आप नाम देना चाहते हो दे सकते हो। अब आपको क्या करना है, ये जो एम पॉइंट मिला है उससे आपको एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर देना है। मतलब एक लाइन ऐसी आएगी जो इससे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगी, वो ड्रॉ करने के बाद क्या हो जाएगा, आपका टेंजेंट बन जाएगा। तो सबसे पहले क्या करोगे, अगेन आप लोग ले लोगे, लेट सपोज कंपास में एम पॉइंट पे पॉइंट रखोगे, राउंडर का एम पॉइंट पे पॉइंट रखोगे और इसका मोर देन हाफ डिस्टेंस लोगे, ये पूरा नहीं लेना है, ये आधा से ज्यादा डिस्टेंस लेना इतना, और यहां पे रख के समझ लो इधर घुमा देना है और वही चीज यहां घुमा देना है, फिर इधर रखना है, फिर इधर घुमा देना है, इधर घुमा देना है। तो दो आर्क आपको मिल जाएंगे, जिसके वजह से आपको क्या मिल गए, दो पॉइंट मिल गए, एक यहां एक यहां। अब आपको कुछ करना नहीं है, आपका जो स्केल है वो उठाना है और इस प्रकार से दोनों पॉइंट को आपस में जोड़ देना है, ठीक है। मैंने हाथ से बनाया, देखो इसके लिए थोड़ा इधर इधर आ रहा है, लेकिन आप लोग का सीधा आएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है, आप लोग का सीधा आएगा। इसको मैं सही कर लेता हूँ, ठीक है, इसको मैं सही कर देता हूँ, समझ लो इस प्रकार से आया होगा, तो ये आपका पॉइंट है, ठीक है। तो ये आपका बन गया टेंजेंट, इसको नाम दे दो आप लोग, जो भी नाम देना है, क्या है ये, टेंजेंट टी, जो भी नाम देना चाहते हो दे सकते हो, टेंजेंट टी बन गया आपका टेंजेंट। सेम पहला जैसा क्वेश्चन था सेम उसी प्रकार का, कोई इश्यू नहीं। ये हो गया पहला टाइप का, यानी कि जब आपको सर्कल पे ही आपको एक पॉइंट दिया हो या फिर आपको लेना है खुद से और ड्रॉ कर देना है with the help of centre, ठीक है। ये हो गया पहला कैटेगरी। तो दो एग्जांपल सेम टू सेम थे ऑब्वियसली, वो हमने करा दिया। अब तीसरा एग्जांपल देखो क्या बोल रहा है, ये बोलता है कि draw a circle of the radius 3.6 centimetre. सबसे पहले एक सर्कल ड्रॉ हो जाएगा 3.6 का। उसके बाद हमें क्या करना है, draw a tangent to the circle at any point on it without using the centre. इसमें बोल रखा है कि हमको सेंटर का इस्तेमाल नहीं करना है, जो इसके पहले हमने दो एग्जांपल में किया उसमें हमने सेंटर का यूज किया लाइन खींचने के लिए, यहां पे सेंटर का इस्तेमाल ही नहीं करना है। तो कैसे सॉल्व करोगे, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप लोग एक बनाओगे circle. Let suppose I am drawing a circle here. कितने का सर्कल है? 3.6 सेंटीमीटर रेडियस ले लेना और उससे एक सर्कल बना देना। तो समझ लो आपका ये सर्कल बन गया 3.6 सेंटीमीटर का। ये आपका सर्कल बन गया 3.6 सेंटीमीटर का। इसमें सेंटर बनाने की जरूरत नहीं क्योंकि सेंटर का यूज ही नहीं है। तो सेंटर तो ऑब्वियसली आपका आएगा क्योंकि आप राउंडर से बनाओगे, लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अब आपको क्या करना है, क्वेश्चन में बोल रहा है कि draw the tangent to the circle at any point. कहीं पे भी एक पॉइंट लेना है आपको। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, एक यहीं पे एक पॉइंट ले लेता हूं, ठीक है। इसका नाम अगर आप देना चाहो तो मैं इसका नाम दे दूंगा, आ, क्या दूं बोलो, सी दे देता हूं। चलो इसका नाम मैंने सी दे दिया, ठीक है। यहां पे लिखता हूं साइड में, ठीक है, इसका नाम मैं सी लिखता हूं, ठीक है। अब ये जो पॉइंट आपको मिला है, ये पॉइंट से देखो मैं मेथड बता रहा हूं, ये आपको याद होगा कि हमने पिछले लेक्चर में मेथड्स बताए थे। तो कभी भी इसमें क्वेश्चन में बोल रहा है कि विदाउट यूजिंग द सेंटर, तो सेंटर का इस्तेमाल तो होगा नहीं कि सेंटर होगा एक लाइन खींच दो फिर परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दो बन गया टेंजेंट, वैसा तो करना नहीं है। तो आपको एक पॉइंट लेना है, लेट सपोज मैंने एक पॉइंट ले लिया सी पॉइंट। अब आपको क्या करना है, वो सी पॉइंट से एक सुटेबल कॉर्ड बनाना है। कॉर्ड मतलब क्या होता है जानते हो आप, यहां से लेके कहीं पे भी एक लाइन खींच दो जो वो है कॉर्ड बन जाता है। समझ लो यहां पे एक मैंने लाइन खींच दिया, यहां खींच देता हूं, क्या बन गया, ये कॉर्ड बन गया। इसको क्या बोलते हैं हम लोग दोस्तों, ये जो लाइन बन गया ये कॉर्ड बन गया। तो इसका नाम मैं क्या रख देता हूं, बी रख देता हूं लेट सपोज। तो ये बीसी मेरा क्या बन गया, एक कॉर्ड बन गया। कॉर्ड बनाने के बाद आपको एक और पॉइंट कहीं पे भी ले लेना है, ठीक है, और इस प्रकार से लेना है कि जब हम इन तीनों को ऐड करें, मतलब कनेक्ट करें, तो ये एक ट्रायंगल बन जाए, एक्यूट एंगल। तो ये बन गया एक्यूट एंगल, दिख रहा है, और इसका नाम आप रख दो ए। तो ये एक्चुअल में क्या बन गया, एक सेकेंड, ये एक्चुअल में क्या बन गया, एक एक्यूट एंगल बन गया। यहाँ पे समझ में आ रहा है क्या बन गया, एक्यूट एंगल। तो एक्चुअल में ये क्या बन रहा है दोस्तों, that is nothing but the angle B A C बन रहा है, ठीक है, एंगल बी ए सी बन गया। अब आपका असली खेल शुरू हो रहा है। अब आपका जो एंगल बन गया है ना, उसमें आप लोग क्या करना है, उसमें आप लोगों को कुछ नहीं, ये जो बी पॉइंट आपको दिख रहा है, ये जो बी पॉइंट आपको दिख रहा है, यहां पे रख के एक आपको ना कंपास में, आपका जो कंपास है उसमें एक सुटेबल डिस्टेंस लेना है और यहां पे रख के ना इस प्रकार से एक आर्क बनाना है। क्या बनाओगे, एक आर्क बनाओगे। मैं दूसरा कलर ले लेता हूं, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। मैंने क्या करना है, बी पॉइंट पे रखना है और एक आर्क इस प्रकार से खींचना है। तो क्या बन गया, एक आपका आर्क बन गया, ठीक है। इसका नाम आप जो चाहे रख सकते हो। लेट सपोज मैंने नाम रख दिया एम और एन। यहाँ पे दो पॉइंट आपको मिल गए ना, एक ये वाले एक ये वाले। कलर चेंज करता हूं तो भी आपको पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पे दो पॉइंट आपको मिल गए, एक ये वाला पॉइंट मिला, एक ये वाला पॉइंट मिला। इसका नाम मैंने क्या रख दिया, एम और एन। अब आपको जो डिस्टेंस आपने ये इतना जो एम एन ड्रॉ किया है ना, ये जो बी पे रख के एम एन ड्रॉ किया है, वही चीज सी पे रख के कट करना है इस प्रकार से। क्या करना है, वही चीज सी पे रख के इस प्रकार से यहां पे भी कट करना है, बीसी वाले लाइन को कट कर दिया। अब आपको क्या करना है, अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या करना है, ये जो चीज मिला इसके वजह से एक पॉइंट यहां पे मिला, ये जो पॉइंट मिला आपको, ये पॉइंट का भी कुछ नाम देना चाहते हो तो दे सकते हो। लेट सपोज इसका नाम मैं रख देता हूं, क्या रखो बताओ, आर रख देता हूं, ठीक है। इसका नाम मैं रख देता हूं आर।
इसका नाम मैं क्या रखता हूं, आर रखता हूं, ठीक है। दिख रहा है, थोड़ा और बड़ा लिख दूं, आर दिख रहा है अभी। अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में आपको यह करना है कि जो ये एम एन जो आपने ये, ये जो आर्क ड्रॉ किया तो ये एम एन आ गया, ये दोनों पॉइंट का कंपास में आपका जो राउंडर है वो कंपास में जो डिस्टेंस है वो ले लेना है, यहां से यहां तक का ये डिस्टेंस ले लिया आपने, ठीक है, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस ले लिया, और अब उसको आर पॉइंट पे रख के इस प्रकार से कट मारना है। आर पॉइंट पे रख के इस प्रकार से कट मारा है वो पहले वाले आर्क को, एंड पहले वाले आर्क को जैसे कट मारा यहां पे एक पॉइंट आपको मिल गया दोनों के इंटरसेक्शन पे। और अब कुछ नहीं करना, आपको बस जोड़ देना है उन दोनों ही चीज को, उन दोनों ही चीज को मतलब ये सी वाले पॉइंट को और ये वाले पॉइंट को बस जोड़ देना है। तो यहां पे ऐसे जोड़ दो इसको इस, इस तरफ से, और यहां से आपको एक स्ट्रेट लाइन जुड़ जाना है। स्ट्रेट लाइन है ना, आप एक स्केल से सीधा सीधा लाइन खींच देना, ये आपका बन गया एक टेंजेंट। दिख रहा है ये सी पॉइंट आपने जो सबसे पहले लिया था वही सी पॉइंट पे आपका क्या बन गया, एक टेंजेंट बन गया, और आपने सेंटर का इस्तेमाल भी नहीं किया। और यही हमारा क्वेश्चन का सॉल्यूशन है, that is we had drawn a tangent on a point, on any point on a circle without using the center of the circle, and that is what we wanted. हमें यही चाहिए था, आ गया हमारा आंसर। तो इसका नाम आप जो चाहे रखना रख सकते हो, इसका नाम रख दो आप टेंजेंट, क्या रखोगे, एम ले लो, एम, एम रखा है पॉइंट नहीं, M N O P Q R S T, T रख दो यार, बेस्ट होता है, टेंजेंट टी। इसका नाम क्या है, टेंजेंट टी, आपने ड्रॉ कर लिया। समझ में आया कितना सिंपल होते हैं ऐसे टाइप के एग्जांपल्स, क्लियर है कि नहीं यार, कितना इजी होते हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं? तो चलो आगे बढ़ जाते हैं, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। अगला क्वेश्चन समझते हैं, क्या बोल रहा है, draw a circle of radius 3.3। Again एक सर्कल है, रेडियस से ड्रॉ करेंगे 3.3, ड्रॉ ए कॉर्ड पीक्यू। अब इसमें बोल रखा है कॉर्ड ड्रॉ करना है, मतलब कौन सा वाला, ये विदाउट यूजिंग वाला है, देख के ही समझ गया। कॉर्ड पीक्यू ड्रॉ करना है, लेंथ 6.6 सेंटीमीटर का। Draw tangent to the circle at point P and Q, write your observation about the tangent. कुछ नहीं है, सेम उसी प्रकार का क्वेश्चन है। कैसे आएगा देखो, देखो क्या करना है, सबसे पहले आप ना एक सर्कल ड्रॉ करोगे, क्या करोगे, एक सर्कल ड्रॉ करोगे। लेट सपोज मैं आपको एक कलर लेता हूं और एक सर्कल लेता हूं। सर्कल कितने का ड्रॉ करना है, रेडियस 3.3 का। तो आप क्या करोगे, एक 3.3 का आपने क्या करना है, एक रेडियस ड्रॉ कर लिया, मतलब सर्कल ड्रॉ कर लिया कंपास से। अब इसमें सर्कल के सेंटर का कोई यूज नहीं है, क्योंकि इसमें एक्चुअल में हमारा ये कॉर्ड बनाना है ना, तो इसमें ऑब्वियसली सेंटर का यूज होगा नहीं। तो सबसे पहले एक पॉइंट ले लो, ठीक है ना। तो क्या, क्या बोला, draw the tangent to circle at point P and Q, ठीक है, और draw a chord P Q of 6.6 centimetre, ठीक है। Draw a circle of radius 3.3 centimetre, draw a chord PQ of length 6.6 centimetre, ठीक है, and draw tangent to the circle at point P and Q, write your observation, ठीक है। चलो ऑब्वियसली हम लोग ये कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां पे आप देखोगे तो सबसे पहले हम एक पॉइंट ले लेते हैं और कितना ड्रॉ करना है, 6.6 सेंटीमीटर का लेंथ ड्रॉ करना है, ठीक है ना। सर्कल ड्रॉ कर लिया 3.3 का एंड लेंथ ड्रॉ करना है 6.6 का, ठीक है ना। लेंथ ड्रॉ करना है 6.6 का, ठीक है। तो लेट्स सपोज कि यहां पे मैं अगर एक पॉइंट लेता हूं P नाम का, और आपको लेना है आपका कंपास, ठीक है, और उसमें लेना है कितना डिस्टेंस, 6.6, और रखना है और कहीं पे तो कट मारना है। तो समझ लो यहाँ पे आपने कट मारा, आपने पी क्यू का डिस्टेंस कितना बोला है, 6.6 बोला है, तो आपने पी कहीं पे भी ले लिया सबसे पहले, और उसके बाद आपने कंपास में कितना लिया, 6.6 ले लिया। ये हमारा पहला मेथड है, दूसरा मेथड भी हो सकता है, बताता हूं। ये पहले 6.6 सेंटीमीटर मेजर ले लिया, पी पे रखा और एक कट मारा, तो इसके वजह से क्या मिल गया, एक पॉइंट मिल गया यहाँ पे। लेट सपोज यहाँ पे हमको क्या मिल गया दोस्तों, एक पॉइंट मिल गया ये वाला। अब ये जो पॉइंट मिला है ये आपका क्या रहेगा, ऑब्वियसली ये रहेगा आपके लिए क्यू, ये आपका क्यू रहेगा। और अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं, this Q point and P point, तो एक्चुअल में ये क्यू पॉइंट और पी पॉइंट जो है ये क्या बन जाएंगे, कॉर्ड पी क्यू बन गए, जो कि कितने का होगा, 6.6 सेंटीमीटर का होगा। यहां तक समझा? ओके। अब देखो एक और चीज है कि पहली बात तो ये 3.3 सेंटीमीटर है। देखो ये लॉजिक बात है, अभी जो मैं बता रहा हूं ये रफ बता रहा हूं, इसको मैं अभी अच्छे से सॉल्व कराऊंगा। लॉजिक बात ये है, लॉजिक बात ये है कि यहां पे अगर आप देखोगे, यहां पे एक बार देखोगे कि ये 3.3 सेंटीमीटर जो है आपका रेडियस है, तो ये पूरा डायमीटर कितना होगा, मुझे एक बात बताओ, अगर आप 3.3 का रेडियस बनाते हो, ठीक है, तो डायमीटर क्या होगा, multiply by 2, that will be equal to 6.6। तो लॉजिकली अगर मैं बात करूं, लॉजिकली देखो ये क्वेश्चन को समझो, तो लॉजिकली अगर मैं बात करूं तो एक्चुअल में ये जो कॉर्ड होगा it is nothing but the diameter of that circle. तो डायमीटर क्या होता है, ऑब्वियसली सेंटर में से जाता है, तो मतलब इससे हमें एक चीज पता चला कि ये जो है ना हमें बनाने की जरूरत ही नहीं है, ये जो चीजें हैं, ये जो आप देख पा रहे हो यहाँ पे, चलो वापस से ड्रॉ करते हैं एक सर्कल, ये बनाने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें रियलाइज हो गया कि आपका ये जो सर्कल है इसका जो डायामीटर होगा, ठीक है, ऑब्वियसली क्या होगा, इसका डायामीटर जो होगा बीच में से जो एग्जैक्टली लाइन जाएगा वो क्या है, that is nothing but the chord P Q. तो इसका नाम रख दो पी, इसका नाम रख दो क्यू, और ऑब्वियसली इसका एक बीच में क्या होगा, सेंटर पॉइंट होगा, ठीक है। अब बस करना कुछ नहीं है, ये जो पी है, ये जो क्यू है, इस पे आपको क्या करना है, आपको टेंजेंट ड्रॉ करना है, ठीक है। अब टेंजेंट कैसे ड्रॉ करोगे, दो चीज है टेंजेंट ड्रॉ करने के लिए। एक तो आप सीधा सीधा इस चीज का क्या कर लोगे, ये जो चीज दिख रहा है इसका आप क्या कर लो, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर लो। कैसे ड्रॉ करोगे, अब इसको मैं घुमा दूं, इसको अगर मैं घुमा दूं, रोटेट कर दो, रोटेट होएगा क्या, मैं चेक करता हूं रोटेट होता है क्या, नहीं रोटेट नहीं हो रहा है। इसको मैं घुमाने की कोशिश कर रहा था, तो मैं क्या करता हूं ना, घुमाता नहीं हूं मैं ना, सीधा सीधा पीक्यू को इस तरह ड्रॉ करता हूं, यहां से यहां ड्रॉ करता हूं। देखो यहां पे इस प्रकार मैं पीक्यू ड्रॉ करता हूं और यहां पी बोलता हूं और यहां क्यू बोलता हूं। ऐसा मैंने क्यू किया आपको सिंपल करने के लिए, क्यों? क्योंकि ये जो पॉइंट आपको क्यू दिख रहा है, ये जो पॉइंट पी दिख रहा है, यहां से मैं एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर सकता हूं क्या? बिल्कुल ड्रॉ कर सकता हूं। तो मैं सबसे पहले ना इस पॉइंट को एक्सटेंड करता हूं इस तरफ से, ठीक है, और इस पॉइंट को मैं एक्सटेंड करता हूं इस तरफ से, ठीक है, लंबा लंबा किया मैंने, लंबा लंबा एक्सटेंड, ठीक है। इसको बाजू में रखो थोड़ा, इसका काम नहीं है अभी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ज्यादा बाजू में हो गया।
इधर इधर रखो, ठीक है। अब देखो, अब जैसा हम लोग फर्स्ट केस में करते हैं कि ये पॉइंट क्यू है, इसमें मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ कर सकता हूं, तो मेरा मेरा अगर कुछ मैं नाम देने की कोशिश करूं यहाँ पे, तो इसका नाम मैं रखता हूं ओ, ये ओ क्यू हो गया, ओ पी हो गया। तो यहाँ पे अगर मैं क्यू पॉइंट में रखूं, इसका मोर देन हाफ डिस्टेंस लूं, यहाँ पे कट मारूं आर्क, देखो यहाँ पे कट मारूं और यहाँ पे कट मारूं, फिर वही पॉइंट यहाँ पे रख के यहाँ कट मारूं, यहाँ पे कट मारूं, तो दो पॉइंट मुझे मिल गए यहाँ और यहाँ, और सीधा सीधा मैं क्या कर दूंगा, एक पॉइंट सर ये लेके अपना क्या बोलते हैं स्ट्रेट लेके जोड़ दूंगा इसको, ठीक है। तो ये आपका क्या बन गया, एक टेंजेंट बन गया क्यू पे, क्यू पे एक टेंजेंट बन गया। उसी प्रकार पी पे भी मुझे बनाना है, तो पी से लेके ओ के बीच का मोर देन हाफ डिस्टेंस लेके क्या करूंगा, सबसे पहले सबसे पहले क्या करूंगा दोस्तों, एक यहां पे कट मारूंगा एंड वही चीज यहां पे कट मारूंगा, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर यहां से लेके मोर देन हाफ डिस्टेंस अगर आप देखोगे तो क्या हो रहा है, सिंपली मैं क्या कर रहा हूं, बस कट मार रहा हूं इसको, यहां से लेके यहां पे कट होएगा, यहां कट नहीं होगा, एक सेकेंड, लगभग यहां कट होएगा और फिर यहां पे एक आ जाएगा और यहां पे एक आ जाएगा, जो आपका दोनों के बीच का है। और दो पॉइंट मिलने के बाद आपको बस इसको जोड़ देना है इस प्रकार से, तो ये आपका क्या बन जाएगा, एक और टेंजेंट बन जाएगा, यहाँ पे एक आ जाएगा, यहाँ पे। अभी मेरे पास इक्विपमेंट नहीं है, नहीं तो मैं आपको खुद ही ड्रॉ करके दिखाता, लेकिन इसी प्रकार करना है। आपका ये क्या बन गया, दो टेंजेंट बन गया। आपका क्या बन गया, ये दो टेंजेंट, कुछ नहीं है, सिंपल। जब भी आपको कोई बोलेगा कि एक ही साथ दो टेंजेंट बनाना है, बना दिया। ये पीक्यू आपका क्या है, कॉर्ड है, जो कितने का है, 6.6 सेंटीमीटर लेंथ है ना उसका टोटल, बन गया आपका दो टेंजेंट जो आपको ड्रॉ करना था। This is your required tangent, simple, complete. समझ में आ गया? तो इसी प्रकार से ड्रॉ करना है। तो एग्जाम में ये वन मार्क्स के लिए, टू मार्क्स के लिए आता है कि एक ही बार आपको एक ही सर्कल में दो दो टेंजेंट ड्रॉ करने के लिए पूछता है, तो कर सकते हो बिंदास, कितना इजी है। आगे बढ़ जाते हैं, जो कि हमारा आज का आखिरी एग्जाम्पल होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्योंकि ये अलग टाइप का है और इसमें हम लोग को क्या करना है, क्या करना है, अवे फ्रॉम द सर्कल. देखो क्वेश्चन समझो, Draw a circle with centre P and the radius 3.4 centimetre. एक सेंटर पी लेना है, रेडियस 3.4 लेना है, draw point Q at the distance of 5.5, मतलब क्यू पॉइंट जो होगा वो 5.5 डिस्टेंस पे होगा, ठीक है। From the centre construct tangent to the centre of point Q. चलो ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो सबसे पहले अगेन मैं क्या करूंगा, एक सर्कल को ड्रॉ करूंगा। सर्कल कैसे ड्रॉ करना है, कितने का ड्रॉ करना है, देखो रेडियस 3.4 का, तो सबसे पहले मैं एक सर्कल ड्रॉ करूंगा, समझ लो ये 3.4 का रेडियस होगा और इसका एक सेंटर पॉइंट भी होगा ऑब्वियसली। ये 3.4 रेडियस का एक सर्कल ड्रॉ कर लिया। अब उसके बाद ये सर्कल सेंटर का नाम क्या रखा है उसने, पी रखा है। अब इसमें बोला है कि take point Q at a distance of 5.5 centimetre away from the centre, from the centre मतलब ये पी पॉइंट से आप लोग को एक स्ट्रेट लाइन खींचना है, कितना, 5.5 सेंटीमीटर का। तो आपको क्या करना है, आपका एक स्केल ले लेना है, पेंसिल ले लेना है और उसमें 5.5 सेंटीमीटर पी से लेके ड्रॉ कर देना है इस प्रकार से, इस प्रकार से ड्रॉ कर देना। समझ लो यहां तक आ गया 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। क्या बोल रहा है, take point Q at a distance of 5.5 centimetre from the centre. तो सेंटर से लेके जहां तक भी आएगा, थोड़ा और छोटा ही आएगा मेरे हिसाब से, ज्यादा बड़ा नहीं आएगा, यहां तक आएगा।
तो यहां तक आपने क्या किया, एक पॉइंट को ड्रॉ किया और वो पॉइंट कौन सा है, क्यू पॉइंट है। तो आपने ये पॉइंट लिख दिया क्यू पॉइंट, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ड्रॉ करना है construct the tangent to the circle from point Q, यानी ये पॉइंट क्यू से आपको टेंजेंट बनाना है। कैसा टेंजेंट बनेगा, इस प्रकार से बनेगा, ऐसा बनेगा कुछ टेंजेंट। लेकिन टेंजेंट हाथ से तो नहीं बनाना है, कंस्ट्रक्ट करके बनाना है। तो कैसे कंस्ट्रक्ट करोगे, करना क्या है, नेक्स्ट स्टेप ध्यान देना, बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान देना। अब आपको करना क्या है कि ये जो पी और क्यू जो दिख रहा है ना, ये पूरा, ये पी क्यू का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालना है। तो सबसे पहले आप Q पे रख के इसका मोर देन हाफ डिस्टेंस ले लो, यहां से मोर देन हाफ डिस्टेंस ले लो, यहां पे कुछ पॉइंट आएगा, फिर यहां पे कुछ पॉइंट आएगा, फिर P पे रख के वही यहां पे कट मारोगे, यहां पे कट मारोगे, तो आपको दो पॉइंट मिल गए, उसको बस जोड़ दो, उसको एक जोड़ दो। क्या करोगे, उसको एक जोड़ दोगे, समझ लो इस प्रकार से आपका कुछ बनेगा, ठीक है, इस प्रकार से बन गया। और ये जो पॉइंट मिल रहा है यहाँ पे आसपास ही मिलेगा, जरूरी नहीं है जैसा मैं बना रहा हूं वैसे ही बनेगा, क्योंकि मैं विदाउट मेजरमेंट बना रहा हूं, आप लोग तो मेजरमेंट बनाओगे तो हो सकता है ये जो लाइन है वो अंदर बने, ऐसा भी हो सकता है। तो समझ लो कि ये आपका पॉइंट एम मिला, इसका नाम रखे ओके पॉइंट एम। अब आपको करना क्या है, ये एम पॉइंट पे आपका कंपास रखना है और पी के बराबर रेडियस लेना है और यहां से लेके इस प्रकार से आपको एक सर्कल जैसा ड्रॉ कर देना है, आधा। क्या क्या ड्रॉ हो गया, सर्कल जैसा आधा सर्कल जो है ऐसा ड्रॉ कर देना है। कहां पे रखा, एम पॉइंट पे रखा ना, एम पॉइंट इसीलिए तो निकाला है कि आपका सेंटर मिल गया, और यहां से आपको एक आधा सर्कल ड्रॉ कर देना है, और वो आधा सर्कल ड्रॉ करने की वजह से आपको यहां पे एक पॉइंट और एक यहां पे एक पॉइंट मिल गया, और बस आपको कर देना है ये पॉइंट को और ये क्यू पॉइंट को ज्वाइन। समझ में आ रहा है, और ये पॉइंट को आपस में ज्वाइन, और बन गया आपका रिक्वायर्ड टेंजेंट। यही आपका टेंजेंट है। ये हो गया आपका टेंजेंट नंबर वन, ये आपका टेंजेंट वन, ये आपका टेंजेंट बन गया, दोनों टेंजेंट कितना आसानी से बना। तो देखो ऐसे ही बनाना है, बस कुछ नहीं है। देखो ये चैप्टर मैं चाहता हूं हर बच्चा आउट ऑफ मार्क्स निकाले, मैथ्स में भी आउट ऑफ मार्क्स पूरे मैथ्स में निकालना इजी है, चाहे मैथ्स वन हो मैथ्स टू हो, लेकिन अगर थोड़ा सा भी आप मिस्टेक कर रहे हो, इधर उधर कर रहे हो, तो हो सकता है वो पूरा डायग्राम आपका रॉन्ग हो जाए। तो गलती की बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, जितना हो सके प्रैक्टिस करना, जितना मेहनत करना, अच्छी तरीके से रिजल्ट आ जाएगा, पास हो जाओगे, टेंशन मत लेना। पास क्या यार, 90% 95% हमें निकालना है तो वो आ जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है और इसी के साथ प्रैक्टिस सेट नंबर 4.2 भी कंप्लीट होता है। एक और क्वेश्चन सेम इसी प्रकार का बचा हुआ है, ये आप लोग के लिए छोड़ रहा हूं होमवर्क के तौर पे, जरूर से करना। और इसी के साथ ये पूरा चैप्टर Geometric Construction ये होता है टोटली 100% कंप्लीट। उम्मीद करता हूं कि आपकी, आपको काफी अच्छा लगा होगा हमारे साथ पढ़ के और पूरा कंस्ट्रक्शन समझ में आ गया होगा। तो देखो चार चैप्टर कंप्लीट हो गया, बचे कुछ जो चैप्टर्स है, दो तीन चैप्टर पार्ट टू में बचे हैं, दो तीन चैप्टर पार्ट वन में बचे हुए और साइंस के कुछ चैप्टर्स है, फटाफट से कंप्लीट कर देंगे, पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और आपको बहुत जल्दी लाइव रिवीजन भी तो देना है ना, एलएमआर सीरीज, तो वो भी बहुत जल्दी आने वाला है। तो बने रहो हमारे साथ, प्यार दिखाते रहो। इसी के साथ वीडियो समाप्त है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करना, शेयर जरूर से करना दोस्तों अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि अब बहुत कम लोगों को पता चलता है हमारे बारे में, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.